आप देख रहे हैं BNP LIVE और मैं समीर हाशमी। आज हमारी टीम दरौंदा प्रखंड के सिरसाँव पंचायत में पहुंची हुई है और इस पंचायत में कई प्रत्याशी लड़ रहे हैं और अभी चुनाव की तैयारियां भी लोग कर रहे हैं। आप देख सकते हैं कि पंचायत में पहुंचने के बाद आपको गाड़ियों पे, साइकिल पे आप देख सकते हैं कि अपने चुनाव प्रचार में हर कोई निकला हुआ है। हर कोई अपना दावा कर रहा है कि मैं जीतूंगा तो विकास करूंगा। इस बार पंचायत में हर प्रत्याशी विकास के लिए लड़ाई कर रहे हैं। तो हम थोड़ा जनता से बात करेंगे इस पंचायत के कि जनता का क्या मूड है और जब चुनाव आया तो कई प्रत्याशी दिखाई भी दे रहे हैं, तो जनता अभी इसको अपना आशीर्वाद देना चाहती है। थोड़ा हम जनता से बात कर लेते हैं। आपका वोटर आईडी बन गया है?
जी जी।
बन गया है। तो आप तो युवा युवा भी हैं।
जी जी।
आपके पंचायत में जो जीते पाँच साल रहा, जो भी मुखिया रहे हैं, कितना विकास का काम किए हैं?
विकास किए हैं लेकिन मतलब बहुत कम विकास किए जिससे कि मतलब जितना वादा वो लोग किए थे मतलब हमारे जो अभी वर्तमान में जो मुखिया हैं जितना वादा किए थे वो पूरा नहीं कर पाए हैं जिससे लोग को मतलब अपने सिरसाँव पंचायत में थोड़ा मन दुखित है।
हाँ। हम्म। हम्म।
तो इस बार मतलब कुछ चेंजिंग का भी बदलाव मतलब बदलाव करने के लिए मतलब लोग सम, मतलब लोग बदलाव करने के लिए भिड़े हुए हैं।
हम्म हम्म।
देखिए क्या होते हैं।
अच्छा नल जल योजना जो सीएम नीतीश कुमार का एक सपना वाला योजना है, कितना काम हुआ है?
जी जी।
नल जल कभी पूरा धरातल पे है कि नहीं पंचायत में आपके?
नल जल का योजना सभी मतलब हम लोग गांव और मतलब पंचायत में सभी जगह मतलब सब जगह अच्छा तरह से चल रहा है, लेकिन उसमें कुछ मतलब दिक्कत है ये है कि कहीं कहीं मेंटेनेंस का काम जो है ना मतलब टूटी फूटी कहीं है जहाँ पर मेंटेनेंस का काम वो लोग मतलब निवेदन बस यही है कि मतलब मेंटेनेंस करवाएं ताकि हाँ हम टूटी में सभी जगह पानी आ रहा है लेकिन मेंटेनेंस की व्यवस्था की जाए ताकि जल नल की सुविधा सब जगह सब लोगों के अच्छी तरह से मिले।
हम्म। हम्म मैंने पानी आ रहा है टूटी में? हम्म। अच्छा, मतलब जो मेंटेनेंस का पैसा आता है, जैसे कुछ टूट गया, नल टूट गया, पाइप टूट गया, उसके लिए आप बोल रहे हैं?
हाँ जी जी जी।
नहीं होता है, वो तो आता है मेंटेनेंस का पैसा।
हाँ लेकिन होता नहीं है ना सही से। अभी देख लीजिए यहाँ पे पानी वानी की सुविधा वहाँ पर नल किसी में नल टूटा हुआ है कहीं मतलब यही सब लगा हुआ है।
हम्म हम्म। चलिए अपना नाम बता दीजिए।
बबलू कुमार प्रसाद।
चलिए, जैसे कि इन्होंने बताया कि वो जो वादे किए थे अपने वादे पे खरे नहीं उतरे। वैसे तो हर जो पंचायत के लोग हैं वो अपने, देखा जाता है ज़्यादातर अपने निजी फ़ायदा अगर जिस प्रत्याशी से दिख रहा है उन्हीं को वोट देंगे और जितना वो वादा किए थे उतना वो कर नहीं पाए। और आने वाले वक्त में जो आएंगे वो अपने वादे को पूरा करेंगे कि नहीं, अब तो ये आने वाले समय में पता चलेगा। चलिए हम उधर थोड़ा चलेंगे, देखें, थोड़ा देख सकते हैं कि उधर कुछ लोग बैठे हुए हैं, टाइम पास कर रहे हैं। पंचायत के लोग हैं, गांव गांव है, गांव में लोग ज़्यादातर देखा जाता है कि टाइम पास करते रहते हैं, कहीं ए, पेड़ के नीचे बैठकर, कहीं चा, चार मोहानी के आसपास में या चाय के दुकान पर, या मतलब गांव के लोग ज़्यादातर एक साथ रहते हैं। ये एक खासियत है गांव का, गांव के लोग हमेशा एक साथ दिखते हैं और बेरोज़गारी भी इसे माना मान जा, माना जा सकता है, क्योंकि देख सकते हैं कि लोग यहाँ फ्री फ्री माइंड होकर यहाँ बैठे हुए हैं आराम से। पंचायत के लोग हैं। इस पंचायत में हम अभी पंचायत चुनाव चल रहा है, त्रिस्तरीय पंचायत चुनाव चल रहा है और त्रि त्रिस्तरीय पंचायत चुनाव के समय में अभी हमारी टीम पंचायत टू पंचायत जा रही है और हर पंचायत से हम दिखा रहे हैं कि किस पंचायत में कितना काम हुआ है, कितना विकास का काम हुआ है और हर प्रत्याशी विकास का दावे वादे भी कर। अरे खेलिए लोग, कोई बात नहीं, क्या इससे मतलब पैसा वैसा लगा खेल रहे हैं लोग, टाइम पास कर रहे हैं लोग। चलिए टाइम पास कर रहे हैं चाचा, फ्री टाइम है, क्या कीजिएगा, बेरोजगारी देश में ज़्यादा ही बढ़ गया है। फिर चुनाव आ चुका है, क्या लग रहा है पंचायत में कौन आने वाला है?
अब देखिए जो आएगा सो अच्छा आएगा।
अच्छा अच्छा, बीते पाँच सालों का बात कर लेते हैं, बीते पाँच सालों में कितना विकास हुआ है?
हाँ। बीचे बात में तो हल्का फुल्का भइल बा।
भइल बा माने काम भइल बा।
हल्का फुल्का।
अच्छा अच्छा, आपका उम्र कितना, साठ से ज़्यादा है या साठ से कम है?
कम है।
साठ से कम है। आपके फैमिली में कोई साठ से ज़्यादा जिसका उम्र है, वृद्धा पेंशन मिलता है उसको?
हाँ मिलता है मम्मी को।
मिलता है, मम्मी को मिलता है। अच्छा, राशन कार्ड सब है अपना?
हाँ सब है।
प्रधानमंत्री आवास योजना मिला है?
ना।
नहीं मिला। काहे मुखिया जी से कभी जाके बोले हैं काहे नहीं मिल रहा है?
माई के मिलल बा।
अच्छा, माई को मिला है।
हाँ।
शौचालय का नहीं मिला है।
शौचालय का नहीं मिला।
अच्छा, मुखिया जी इससे पहले भी जब चुनाव चुनाव आया था उस टाइम भी वो वादे किए होंगे, दावे किए होंगे, अपने वादे पे खरे उतरे हैं?
ना ही उतरे हैं।
इस बार भी कई अच्छा उम्र गए, दूसरे अब वो माने वो नहीं है इस बार, उनके घर के कोई है?
वो तो मर गए जब बोलिए तो हाँ। नहीं दूसरा बार में जीता है वो भारती जी।
अच्छा, अभी प्रेजेंट में कौन मुखिया है?
हाँ। भारती जी।
भारती जी हैं। तो फिर इस बार लड़ाई में होंगे, है ना?
हाँ है।
तो अब इस बार भी कई प्रत्याशी सामने हैं, हर कोई वादा दावा कर रहा है, बीडीसी हो गया या सरपंच हो गया या मुखिया हो गया, सब में आजकल विधायक से ज़्यादा लड़ाई इसी में देखा जा रहा है पंचायत चुनाव में। तो क्या लग रहा है इस बार कौन आ, आ सकता है पंचायत में?
हाँ झुनझुन बाबू आएँगे।
झुनझुन बाबू?
हाँ।
क्या मुखिया से?
हाँ मुखिया से।
अच्छा, मुखिया प्रत्याशी हैं।
हाँ।
चलिए यहीं पे एक झुनझुन बाबू मुखिया प्रत्याशी मिल गए, इनसे यहीं पे हम बात कर लेते हैं कि ये किन मुद्दों पे लड़ेंगे, क्या कुछ मुद्दा है, कितना विकास का काम करेंगे, अपने चुनावी मैदान में लोगों से मिल रहे हैं, किन मुद्दों का बात कर रहे हैं, क्या कमी है पंचायत में, कितना काम हुआ है, इन सारी चीज़ों पर हम इन यहीं पे बात कर लेते हैं। आपसे यहाँ पे मुलाकात हो गया, इस बार आपने नामांकन करा लिया अपने पंचायत से, नामांकन क्यों कराएं अपने पंचायत से मुखिया पद से?
जी जी। सबसे पहले तो इस पंचायत से हम लोग 2001 से ही जुड़े हुए हैं।
जी।
जब से पंचायती राज घोषणा हुआ तो उसी समय से हम लोग लगे हुए हैं इस पंचायत में कि एक अच्छे विकास हो इस पंचायत में।
जी।
वही सपना देखते हुए हम लोग आज तक ये हमारा हम लोगों का चौथा चुनाव है।
अच्छा, आप मतलब चौथी बार लड़ रहे हैं, तो क्या कारण रहा कि जनता चार बार तीन बार नकार चुकी है और इस बार आपको क्या विश्वास है कि अब इस बार जनता आपको चुन लेगी?
चौथी बार लड़ रहे हैं हम लोग। हम लोग जनता हम लोग को चुनेगी और हम लोग अपना विकास का मुद्दा बहुत कुछ है और हम लोग देख रहे हैं कि शुरू से कि जो चुनाव हम लोग लड़ रहे हैं तो उस समय से लेकर अभी तक जिस हिसाब से चार बार चुनाव हो चुका है तो जिस हिसाब से चुनाव हुआ है और मुखिया जो भी बना है, अभी तक इस हरदियरा एक नंबर वार्ड में जो भी मुखिया बना है, आज तक हरदियरा गांव के लिए कुछ भी नहीं किया।
हम्म। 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 अच्छा, मतलब चार बार आप चुनाव लड़े हैं, चार बार हार का सामना करना पड़ा, ये पांचवा बार है, पांचवा है ये।
जी, जी, जी।
तो चार बार क्या कारण रहा कि आप हार गए?
जी, पांचवा है। हार का कोई कारण नहीं है, कहने का मतलब है कि थोड़ा नहीं नहीं, दारू की बात नहीं है।
हम्म। नहीं, शायद दारू नहीं बांटे होंगे। हाँ।
उस समय जो है कि स्थितियाँ जो थी हमारे यहाँ, पहले यहाँ बूथ बूथ कैप्चर होता था, है ना।
अच्छा अच्छा अच्छा।
तो हमारे यहाँ जो भी दो नंबर और तीन नंबर और एक नंबर जो बूथ था, है ना, अड़सठ, सड़सठ और उनहत्तर, ऐसे ही कोई तीन नंबर जो एक दो तीन बूथ जो है, वहाँ हमेशा मुस्लिम सांप्रदायिक वहाँ जो बूथ है मकतब नाम से, तो वो हमेशा लोगों का माने अच्छा खासा वहाँ शिकार होता था कि भाई वहाँ लोग को जाने नहीं दिया जाता था, है ना, बूथ कैप्चरिंग होता था।
हम्म। हम्म। जी जी। हम्म हम्म हम्म। अच्छा।
तो उस हिसाब से हम लोग वहाँ चुनाव हार जाते थे, है ना।
अच्छा, तो अब तो इस बार ईवीएम से हो गया है।
नहीं, इस इस बार बहुत अच्छा सरकार का जो भी फंक्शन है बहुत अच्छा है और ईवीएम से होगा तो कहीं ना कहीं हम लोग को सफलता ज़रूर हम लोग को मिलेगा, ये चीज़ है।
हम्म। हम्म। अच्छा। अच्छा, ये चार बार आप चुनाव लड़े हैं, अनुभव तो ज़्यादा होगा आपको, इस बार किन मुद्दों पे लड़ रहे हैं?
जी। मेरा मुद्दा देखिए सबसे बड़ा है कि अभी तक इस ब्लॉक में, दरौंदा ब्लॉक में ए, सबसे पिछड़ा जो कहा जाता है हमारा सिरसाँव पंचायत है।
हम्म। जी जी। हम्म।
और मेरे यहाँ जो सिरसाँव पंचायत जो है वह यहाँ सबसे ज़्यादा बैकवर्ड समाज का लोग है यहाँ पे, और सबसे ज़्यादा शोषण किया जाता है। और हर काम जो भी विकास होता है वो कागज़ और कलम से, है ना, कलम दवात से, है ना, उसको पेपर पर ही रह जाता है।
हम्म। हम्म। जी जी।
अभी चल के देखिए हमारे एक नंबर वार्ड में हरदियरा गांव में वही बीस साल पुराना झोपड़ी आपको मिलेगा, वही बीस साल पुराना जो है आपको रास्ता मिलेगा।
हम्म।
आज तक वहाँ हर पंचायत में हम देख रहे हैं कि पीसीसी हो चुका है, नाला बन गया है, है ना, पक्की मकानें बन चुकी है, लेकिन ऐसा कुछ नहीं हुआ है। अभी जाके आप सर्वे कर सकते हैं कि हरदियरा ऐसा गांव है जो आज तक विकास के नाम पर उसको लूटा जा रहा है।
हम्म। अच्छा, जैसे कि आप बता रहे हैं कि अभी तक आवास योजना नहीं मिल पाया लोगों को, आवास नहीं मिल पाया।
हाँ हाँ, बहुत लोगों को बहुत लोगों को नहीं मिला है।
चार बार आप भी चुनाव लड़े हैं, आपके सामने और भी कई प्रत्याशी लड़े हैं और जीत के सामने भी आए हैं, वो भी वादे किए होंगे, क्यों अपने वादे पे खरे नहीं उतरे वो?
जी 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 हाँ, वो भी वादे किए थे। देखिए अब क्यों का तो कोई बात नहीं है, लेकिन यहाँ का सिस्टम जो है, यहाँ अभी तक जो भी मुखिया बना है वह यहाँ खरीद फरोख्त से, है ना, वह मुखिया बना है।
हम्म। अच्छा।
और जीतने से पहले कई बड़े बड़े वादा भी लोग किया था, है ना, कि शादी करा देंगे हम, है ना, तो बच्चों के लिए अच्छी व्यवस्था हम लोग करेंगे, नाले बनवा देंगे, आवास दिलाएंगे, राशन कार्ड दिलाएंगे।
अच्छा। हम्म हम्म हम्म
ये सब जो भी है आप सर्वे कीजिएगा, चाहे पंचायत ब्लॉक ब्लॉक स्तर में भी जाइएगा तो सबसे ज़्यादा पेंडिंग का काम जो है आपका राशन कार्ड का है।
बिल्कुल।
इस सिरसाँव पंचायत में आपको अभी तक हम जानते हैं कि 50 परसेंट का ही लोगों को राशन मिलता है।
हम्म।
बात बकिया ये लोग कहीं ना कोई अपना व्यवस्था मजदूरी से या किसी के आश्रय से ही किया जाता है यहाँ पे।
बिल्कुल बिल्कुल। तो अभी आपके पंचायत में हम खड़े हैं और आपके पंचायत के ही लोग हैं।
जी।
इसी पंचायत के हैं ना भाई? हैं?
सब लोग यही पंचायत के हैं।
अपना नाम बता दीजिए।
मेरा नाम झुनझुन कुमार प्रसाद।
चलिए, झुनझुन कुमार जी हैं, आप लोग पहचानते हैं? क्या लग रहा है इस बार ये जीत सकते हैं? थोड़ा कस के बोलिए, थोड़ा उन लोगों को दिखाइए भाई थोड़ा। हैं? क्या लग रहा है मतलब? अच्छा, क्या लग रहा है इनमें चार बार आप लोग के सामने ही आए हैं, चार बार पंचायत में चुनाव लड़े हैं, लेकिन चार बार हार का सामना करना पड़ा, इस बार क्या होने जा रहा है?
इस बार तो जीतेंगे जब पक्का पक्का क्योंकि अभी पूरा गांव इकट्ठा हो गया है।
पक्का हैं? क्यों? अच्छा चलिए देखिए, पंचायत चुनाव ऐसा ये चुनाव है, विधायक और सांसद का जो चुनाव होता है उससे बहुत हटकर है और इसमें लड़ाई आजकल देखा जा रहा है ज़्यादा ही है, प्रत्याशी भी ज़्यादा दिख रहे हैं अगले के अपेक्षा। लेकिन देखा जाता है कि पंचायत में लोग जो प्रत्याशी से, जिस प्रत्याशी से अपना फ़ायदा, व्यक्तिगत फ़ायदा है, उसी को अपना मुखिया चुनते हैं। उनको ये नहीं देखना है कि पंचायत में नली गली की क्या व्यवस्था है, हमारे घर के सामने का नली का क्या स्थिति है। अभी जो ये योजना चल रहा है, नीतीश जी का योजना है, नल जल योजना, जो आप देख सकते हैं कि हर पंचायत में लगभग हम गए और दिखाएं कि इस नल जल योजना का क्या धरातल पर कितना सच्चाई है। और हर पंचायत के यही देखा जा रहा है कि जो लोग हैं अपने वो अपने प्रत्याशी को कहते हैं कि नहीं ये करेंगे, तो वो तो व्यक्तिगत फ़ायदा दिख रहा है, सामने साफ दिखता है कि व्यक्तिगत फ़ायदा है। क्या आपसे इनको क्या व्यक्तिगत फ़ायदा है?
ये हमारे घर में राशन कार्ड बनवा दिए हैं।
अच्छा, राशन कार्ड बनवा दिए तो इनको वोट दीजिएगा हैं?
हाँ। हाँ।
अच्छा, जो वर्तमान में मुखिया हैं उन उनके पास भी गए होंगे राशन कार्ड के लिए?
तो दो हाँ दो दो हज़ार रुपये दे मांगते हैं कि दो दो हज़ार रुपये दीजिए बनवाएंगे।
दो हज़ार रुपये आपसे मांगे मुखिया जी?
मुखिया जी नहीं ब्लॉक में जाते थे तो।
कौन मांगा था?
ये आंगनबाड़ी वाली मैडम।
अच्छा, आंग, आंगनबाड़ी की मैडम मांगी थी कि दो हज़ार रुपये दी।
हाँ दो दो हज़ार रुपये।
देख लीजिए, ये है ब्लॉक का स्थिति, ये है भ्रष्टाचार। चलिए थोड़ा चाचा से बात करते हैं, आपसे ही बात हो रहा था हैं?
हम बात हो गइल बा
तो अच्छा, तो आपका उम्र भी ज़्यादा लग रहा है, चार बार उनको सामने आप ही देखें, क्या कारण रहा कि चार बार हार का सामना करना पड़ा था उनको?
हार के सामना करना पड़ा कि वो जैसे काम करा रहे थे लेकिन गांव में लोग कुछ ऐसा है कि पाँच आदमी इधर से हो जाता है दस आदमी उधर से हो जाता है तो इससे हल्का सा वोट से हार गए वो।
हम्म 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 हम्म। अच्छा, ए, आपका उम्र भी ज़्यादा है और आप मजदूर भी लग रहे हैं, पीते भी होंगे? झूठ मत बोलिएगा, पीते भी होंगे?
ताड़ी वाड़ी पीते हैं।
पीते होंगे। चलिए, चुनाव में मिल रहा है?
नहीं मिल रहा है।
नहीं मिल रहा है, क्या है? मुखिया जी नहीं बैठ रहे हैं लोग?
नहीं।
नहीं, सही बोलेगा, झूठ मत बोलिएगा।
सही बोल रहे हैं कि दारू मिलते ही नहीं है तो कहाँ से बाँटेंगे।
चलिए थोड़ा इनसे बात करते हैं। क्या कह रहे हैं?
लागता कहत लो माने मुखिया जी पहले चालू रहला तो लागता अब कोई नहीं कह रहा है कि लागता।
काची? हाँ।
एगो चीज़ से तो फायदा है कि दारू नहीं मिल रहा है उससे कुछ फायदा बहुत है।
क्या फ़ायदा है? क्या कह रहे हैं दारू नहीं मिल रहा है, देखा जा रहा है कि हर जगह दारू पकड़ा रहा है।
तो उतना नहीं मिल रहा है कोई चोरी छुपी से नहीं मुखिया कोई मुखिया नहीं बांट रहा है कोई मुखिया नहीं कोई नहीं बांट रहा है मुखिया।
तो अभी तो मुखिया जी बांट रहे होंगे। ना नहीं के मिला। अच्छा देखा जाता है कि पंचायत में वोट खरीदा जाता है, इस पंचायत का क्या कंडीशन है?
ये पंचायत में वोट बिक्री नहीं होता है।
हम्म।
आमदी इधर उधर माने पाँच आमदी जैसे उधर है पाँच आमदी उधर है पाँच आमदी उधर है ऐसे जाकर थे मोमेंट में ना कर आमदी इसमें है नहीं एक खल कर।
हम्म। हम्म।
एक खल के आमदी हो जाएगा ना तो कोई एक आमदी आज कितना आमदी उठे हैं देख रहे हैं आप परों से बेसी भी उठे है पाँच साल के बाद के बात कर रहे हैं वो भी से बेसी उठे हैं उठे हैं नू।
हम्म। हम्म हम्म। हम्म हम्म। हम्म हम्म। अच्छा इस बार पंचायत में किन मुद्दों पे आप लोग वोट देंगे?
पानी के कंडीशन तो हम कहले रहनी कि देख लियो पानी अगर सूख जाता तो और बढ़िया रही ना तो
हमारा पंचायत तो हड़सर है हमारा तो हाँ हम तो दरौंदा हैं हमारा संजय यादव नाम है।
अच्छा हरसर पंचायत के हैं। चलिए अपना नाम बता दीजिए। इसी पंचायत से हैं आप, सिसवा पंचायत से।
हाँ सिरसाँव पंचायत से।
तो इस पंचायत में किन मुद्दों पे आप लोग वोट देंगे?
हाँ तो दो चार हाँ तो माटी हम गिरवाए तनी बोल दे तनी फ़ोन करके।
मुद्दा तो कोई नहीं है।
क्या मुद्दा होना क्या चाहिए?
हाँ वो हम वो दसों जाली गिराओगे तो गिरवाए तनी।
क्या विकास हो गया है पंचायत में?
विकास कहाँ हुआ है अभी?
तो फिर तो मुद्दा होगा ना, नली गली का हो गया
हाँ तो हम अभी बात करते
जैसे अभी
या
नहीं बात।
बताया हरदियरा में कोई रोड नहीं है कितना बार झगड़ा हुआ रोड के लिए।
हम्म हम्म।
रोड नहीं है कोई इंदिरा आवास नहीं है ये सब मुद्दा है।
यही आप लोग का मुद्दा है और इस पे जो काम करेगा उसको आप वोट दीजिएगा, यही ना।
हाँ जो काम करेगा जो काम हाँ वादा हाँ जीतने के बाद वो अपना घर में लग जाते हैं अपना काम में लग जाते हैं कोई सुनता नहीं है।
लेकिन वादा तो हो जाता है, लेकिन जीतने के बाद सच्चाई पता चलेगा। माने विकास तो बोले हैं करने के लिए, अपना विकास तो करा ही लेते होंगे।
विकास तो हर मुखिया
मोटरसाइकिल पे पहले घूमते थे, अब स्कॉर्पियो निकल गया होगा।
हर मुखिया वादा करता है कि हम ये करेंगे हम वो करेंगे और जब वक्त निकल जाता है तो कोई कुछ नहीं करता है और न कोई किया है।
हम्म। हम्म। हम्म।
देख लिए हरदीरा पर कोई अभी बताया अभी मुखिया जी कोई काम नहीं हुआ है
सही बात। बीस साल
कोई काम नहीं हुआ।
ना।
में वही झोपड़ी पट्टी है वही रास्ता है वही रोड है वही चीज़ मिलेगा आपको।
वैसे देखते देखते हम लोग भी उम्र खो गए और चौथापन में घुस गए बचपन से आज तक कोई विकास नहीं हुआ।
हम्म। हम्म। कोई विकास नहीं हुआ।
नहीं।
तो पहले भी आप लोगों से वादा किया गया होगा।
किया गया जो किया वो मर गया जो मुखिया थे वर्तमान मुखिया पहले वो क्या हाँ।
वार्ड को अब आप लोग मुखिया बना दिए होंगे लोग।
ना अभी अभी तो मुखिया है भारती जी पहले सलन थे पंद्रह बरस वो जिसको काम कर जहाँ काम किए तहाँ काम किए जहाँ छोड़ दिए तहाँ छोड़ दिए।
हम्म हम्म। हम्म हम्म। हम्म।
हाँ।
चलिए अपना नाम बता दीजिए।
धनेश माझी।
चलिए झुनझुन कुमार प्रसाद जी से हमारी मुलाकात हुई जब ग्राउंड रिपोर्टिंग कर रहे थे, और अभी आप पंचायत में लोगों से मिल रहे हैं, किन मुद्दों पे बात कर रहे हैं आप?
जी जी। देखिए मेरा मुद्दा साधारण सा मुद्दा है। हम मेरा मुद्दा जो है एकदम नॉर्मल है। जो चीज़ बीस साल में नहीं हुआ है ये हमको पक्का आपको बता देते हैं कि ये काम हमको पूरा कर देना है है ना?
हम्म। हम्म।
चौमुखी जो रास्ता है जो हमारे जो हरदियरा एक नंबर वार्ड का हर तरह से आपको रास्ता दिखाई देगा जीतने के बाद है ना?
हम्म। चलिए आप वादा कर रहे हैं, चार बार लड़ भी चुके हैं, चार बार आप विश्वास नहीं दिला पाए शायद, इस बार कैसे जनता को विश्वास दिलाइएगा?
हाँ। जी जी हम विश्वास लोगों में जागरूक है। हमने एक साल से कोरोना काल से ही लोगों को वैक्सीन दिलवाने का काम किया। राशन कार्ड हमने बनवा बनवा कर कम से कम अस्सी पचासी को दिए हैं लोगों को।
हम्म।
और हर तरह का जो भी सामाजिक समाधान हुआ है उसको हम किए हैं।
हम्म।
और समाज हमको देखा है, जनता देखा है कि हर समय जिस समय हमको बुलाया गया है उस समय पहुँचे हैं, हर दुख में हर सुख में पहुँचे हैं, है ना, हर कार्य किए हैं, है ना, तो लोगों को विश्वास है।
अच्छा तो अच्छा विश्वास है।
हाँ, विश्वास है
तो अगर जनता अगर आपको इस बार चुन लेगी तो जीतने के बाद पहला आपका काम कौन सा होगा?
जी। मेरा सबसे पहला काम होगा पहले तो सर्वे करके जो भी है राशन कार्ड सबसे पहले ज़रूरी है।
हम्म हम्म।
लोगों को राशन कार्ड पहले राशन चाहिए, बिल्कुल पहले राशन चाहिए।
बिल्कुल।
उसके बाद इंदिरा आवास हुआ, शौचालय हुआ। देखिए महिलाओं लोग के लिए देखिए अभी बाढ़ की समस्या थी जिस समय लोगों के अंदर में अगर रास्ता अगर अच्छा रहता, घर हर घर में शौचालय रहता, तो रास्ते पर जो बैठती हैं औरत, शर्म की बात है कि 20 साल में हमारी मुखिया लोग आते हैं जाते हैं, उसी रास्ते से आते हैं जाते हैं, और हमारी माँ बहनें जो रास्ते में बैठती है, ये बहुत शर्म की बात है।
हम्म हम्म। बिल्कुल बिल्कुल। हम्म हम्म नहीं नहीं। हम्म। हम्म हम्म। हम्म।
तो इस चीज़ पे भी हम मेरा पूरा फोकस रहेगा कि ये सामूहिक शौचालय जो है, है ना, कहीं भी आम गैर मजरूआ ज़मीन बहुत जगह हर गांव में है, है ना, वहाँ बनवाया जाए ताकि औरतों के लिए भी विशेष सुविधा रहे, है ना, और गांव में भी हर घर में शौचालय हो।
सामूहिक शौचालय। हम्म हम्म हम्म। हम्म। चलिए राशन का आप बोले कि राशन कराएंगे, ये बहुत अच्छी चीज़ है।
हाँ, पहले मेरा राशन कार्ड, हाँ पहले मेरा राशन कार्ड, शौचालय जी
आ, आ, फिर से शौचालय का आप कह रहे हैं, लेकिन एक आपसे मुद्दा छूट रहा है, शिक्षा।
जी।
क्योंकि देखिए अगर शिक्षा रहेगा ना तो खाने पीने का व्यवस्था हर कोई कर लेगा, तो शिक्षा मेन मुद्दा है। तो शिक्षा पे आप कैसे काम कीजिएगा अपने पंचायत में?
नहीं शिक्षा नहीं शिक्षा पे जो हमारे पंचायत में शिक्षा का काम बहुत ही सरल ढंग से हम करेंगे, है ना।
हम्म।
ये तो हमारे पंचायत की बात है, हर समय हम खुद घूमेंगे और उस पर क्या निगरानी मेरा रहेगा वो तो उस समय जनता देखेगी कि हमारे स्कूल में कैसे क्या व्यवस्था है, वो तो खुद हम उस समय हम देख लेंगे।
हम्म हम्म। हम्म।
उसके लिए माने किसी को बताना नहीं पड़ेगा। ये मेरा फोकस रहेगा शिक्षा पर, बच्चों के लिए ड्रेस पर, पहनावे पर, खान पान पे, कब आते हैं मास्टर साहब, कब जाते हैं, क्या स्थिति है आंगनबाड़ी की, इस सब चीज़ पे हम अपना प्रकाश डालेंगे जी।
हम्म। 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 प्रकाश डालिएगा। चलिए अब हमारे चैनल के माध्यम से अपने पंचायत की जनता से क्या अपील करेंगे?
पंचायत के जनता से मैं अपील करूंगा कि एक ऐसा प्रत्याशी आप लोग चुनिए, है ना, कि इस पंचायत में विकास की धारा बहे। हमें उम्मीद है कि सिरसाँव पंचायत की जनता हमें स्वीकार करेगी और हमारे दो नंबर बटन जो है ढोलक छाप पर बटन जरूर दबाएगी।
चलिए सिरसाँव पंचायत में अभी हम मौजूद हैं जो दरौंदा प्रखंड में पड़ता है, और इसी बीच हमारे साथ मिल गए झुनझुन कुमार प्रसाद जी, जिनका ढोलक छाप चुनाव चिन्ह है। चार बार लड़ाई भी लड़ चुके हैं, चार बार यानी कि 2001 से लड़ रहे हैं।
2001 से लड़ाई में रहे हैं, लेकिन जनता इनको नकारते आ रही है। लेकिन इस बार इनको उम्मीद है कि जीतेंगे और मुद्दा भी रखे हैं शिक्षा को लेकर। ये जैसे कि इन्होंने बताया कि शौचालय हम बनवाएंगे, मेन मेरा मुद्दा है, फिर से राशन कार्ड का, लेकिन शिक्षा भी मेन मुद्दा है, शिक्षा भी बोले कि काम करेंगे। अब तो ये आने वाले वक्त में पता चलेगा कि ये अपने वादे पे कितना खरे उतरते हैं और जनता अपना आशीर्वाद किसको देती है। ऐसे ही हर खबर को देखने के लिए BNP LIVE को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।